बाएं जानिब बनी हुई खाली जगहों पर रखना है, जिस डब्बे को सुर्ख रंग से नुमाया किया जाए, उसे आपने बाएं जानिब नुमाया की गई जगह पर ड्रैग करके लाना है। इस काम के लिए आपके पास 30 सेकंड्स हैं। हमने देखा किबोर्ड के मुकाबले में माउस कुछ काम ज्यादा आसानी से और जल्दी कर देता है, क्यूंकि जो काम कीबोर्ड की एक से ज्यादा कीज दबा कर किया जाता है, वो माउस एक ही क्लिक में कर देता है। पॉइंटिंग डिवाइस हर वो डिवाइस है, जिसकी मदद से हम computer की screen पर किसी चीज की नशानदही कर सकते हूं। चुंकि माउस की मदद से हम screen पर मुक्तलिफ चीजों की निशानदही करते हैं। इसलिए इसको हम एक pointing device कहते हैं। मगर माउस दुनिया की वाहिद पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है इसके इलावा भी बहुत से पॉइंटिंग डिवाइसेज मौजूद है ऐसी कुछ पॉइंटिंग डिवाइसेज, ट्रैक पैड और ट्रैक बॉल है ये एक ट्रैक पैड है, जो इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहा है ये एक छोटी सी स्क्रीन जैसा होता है ये ट्रैक पैड एक बहुत नाजुक सता से बनाय जाता है जिस पर हाथ की उंगली रखकर दाएं, बाएं या उपर नीचे हिलाई जाए तो कम्प्यूटर की स्क्रीन पर तीर का निशान इसी सिम्थ में चलता है, जैसा के आप देख रहे हैं ये एक ट्रैक बॉल है ये भी एक पॉइंटिंग डिवाइस है मगर देखा जाए, तो सिर्फ एक बॉल है, जिसे हाथ की मदद से घुमाया जाता है देखिए, इसको घुमाने से कम्प्यूटर की स्क्रीन पर एरो उसी सिम्थ में चलता है, जिस सिम्थ में हम इसे घुमाते हैं मॉड्यूल वन के इस हिस्से में हमने माउस और दूसरी पॉइंटिंग डिवाइस के बारे में देखा इसके साथ साथ हमने माउस के जरीए, क्लिकिंग, डबल क्लिकिंग, राइट क्लिकिंग और ड्रैगिंग के तरीके भी सीखे और उनकी एक्सरसाइस की हमने इस हिसे में ये भी देखा कि माउस को किसी पैट पर घसीटने से स्क्रीन पर एक तीर का निशान जिसे पॉइंटर कहा जाता है उसी सिम्त में चलता है ये तीर का निशान स्क्रीन पर किसी चीज की निशानदही करने के काम आता है माउस के इलावा हमने ट्रैक पैड और ट्रैक बॉल के बारे में भी कुछ मालूमात हासिल की जो के पॉइंटिंग डिवाइसीज ही हैं मगर माउस से थोड़ी मुख्तलिफ सकेंगे कि कम्प्यूटर के अंदर आवाज तस्वीर और विडियो कैसे स्टोर की जाती है अब तक हमने कम्प्यूटर को इन्पुट देने के लिए जिन इन्पुट डिवाइसीज की तफसील देखी इन में कीबोड और माउस वगेरा शामिल है मगर आज की दौर में जहां हर काम जल्द जल्द करने और बेहतर तरीके से करने की जरूरत होती है वहां कुछ और इन्पुट डिवाइसीज का होना भी जरूरी है कीबोड की मदद से हम कम्प्यूटर को ज्यादा तर टेक्स्चुल इन्फरमेशन फराहम करते हैं रोज मर्रा की जिन्दगी में टेक्स्चुल इन्फरमेशन के साथ साथ कुछ और किसम की इन्फरमेशन जैसे आवाज ये तस्वीर भी महफूज करने की जरूरत पड़ती है आवाज या तस्वीर को स्टोर करने का कॉंसेप्ट नया नहीं है आपने देखा होगा हम आवाज को कैसिट्स वगारा पर रेकॉर्ड करते आए हैं और इसके लिए माइक्रोफोन का इस्तमाल करते हैं आपको ये सुनकर हैरत होगी कि बिल्कुल इसी तरहां कम्प्यूटर भी आपको आवाज रेकॉर्ड करने की सहूलत मुहया करता है कम्प्यूटर में भी साउंट को इन्पुट करने के लिए माइक्रोफोन का इस्तमाल किया जाता है जैसा के आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बाजार में मुख्तिलिफ किसम के माइक्रोफोन मौजूद हैं। अब आप जो माइक्रोफोन देख रहे हैं, उसके साथ एक तार है, जिसकी ये नॉब या पिन आप कम्प्यूटर के साथ लगाते हैं। माइक्रोफोन की मदद से हम कोई भी आवाज कम्प्यूटर में इन्पुट कर सकते हैं। कम्प्यूटर पर आउडियो या आवाज स्टोर करने के बड़े फवायद हैं। आप कम्प्यूटर के अंदर मौजूद आउडियो को बहुत आसानी से प्रसेस कर सकते हैं। आवाज के इलावा आपने देखा होगा कि जब हमें कोई तस्वीर या इमेज की जरूरत होती थी, तो हम कैमरे की मदद से तस्वीर उतार कर एक एल्बम में महफूस कर लेते थे। जिस तरह कम्प्यूटर हमें आउडियो या आवाज को महफूस करने की सहूलत मुहया करता है, बिलकुल इसी तरह हम कम्प्यूटर के अंदर इमेजिस या तस्वीरें भी महफूस कर सकते हैं। अब आप स्क्रीन पर एक खास इन्पुट डिवाइस देख रहे हैं, ये स्कैनर कहलाती है। जैसा के आप देख रहे हैं के हम एक कागस को जिसमें कुछ तसावीर बनी हुई हैं और कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। इसको स्कैनर में डाल रहे हैं और जब ये इन्पुट डिवाइस अपना काम दिखा चुकी, तो हमें यही पेज कम्प्यूटर की स्क्रीन पर नजर आ रहा है। यानि स्कैनर के जरिये हम हाट कॉपी में मौजूद इन्फरमेशन को कम्प्यूटर के अंदर सॉफ्ट कॉपी में तबदील कर सकते हैं। कम्प्यूटर में हम आवाज और तस्वीर के इलावा वीडियो भी महफूज कर सकते हैं। इसके लिए जो इन्पुट डिवाइसेज इस्तमाल होती हैं, उनमें वेब कैम, डिजिटल कैमरा वगरा शामिल हैं। इस लेसन में आपने देखा के कीबोड और माउस के इलावा कुछ और इन्पुट डिवाइसेज भी हैं, जिन में डिजिटल कैमरा, स्कैनर, माइक्रोफोन वगरा शामिल हैं। माइक्रोफोन की मदद से हम कंप्यूटर के अंदर आवाज इन्पुट कर सकते हैं। इसी तरह कंप्यूटर में तस्वीर और विडियो भी स्टोर की जा सकती है।